हम सब chyavanprash के बारे में जानते हैं, उसमें जो औषधि सबसे ज्यादा ली जाती है, आज उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एक ऐसी औषधि जिसको शास्त्रों में उसी प्रकार श्रेष्ठ स्थान प्राप्त है जैसा नदियों में गंगा को प्राप्त है और देवों में भगवान विष्णु को, वो है amalaki यानी आंवला। विष्णु जी ने जब सृष्टि की रचना के लिए ब्रह्मा को जन्म दिया, उसी समय उन्होंने आंवले के वृक्ष को जन्म दिया। आंवले को भगवान विष्णु ने आदि वृक्ष के रूप में प्रतिष्ठित किया है। आंवला को श्रीफल और अमृतफल भी कहा है। उसका रस पंचक ये है। रस अम्ल प्रधान पंच रस, लवण वर्जित, वीर्य शीत, विपाक मधुर, सभी खट्टे रस पित्त को बढ़ाते हैं, लेकिन आंवला एक अपवाद है क्योंकि यह शीत गुण का होता है, इसलिए पित्त को बढ़ाता नहीं है बल्कि कम करता है। amalaki व्यवस्थापना नाम आंवला को रसायन कहा गया है। आंवला के बारे में आचार्य ने यह कहा है कि जो कोई रोज आंवला का सेवन करता है उसको कभी डायबिटीज और त्वचा के रोग नहीं होते। सभी दोष का शमन करती है, आंखों के लिए बहुत अच्छी है, जलन, बुखार, डायबिटीज, रक्तपित्त को दूर करती है, हड्डी को जोड़ती है, खट्टी होने के कारण वात के रोग का नाश करती है। ऐसी ही इंफॉर्मेशन के लिए फॉलो करें Shrutayu. धन्यवाद।